Welcome back everyone, welcome to Civil Services Study. Practice set number तीन सौ सैंतीस पर आ जाइए UPPCS के लिए। एक अप्रैल 2021 है जब ये टेस्ट रिकॉर्ड किया जा रहा है। फोकस करेंगे इसमें वर्ल्ड ज्योग्राफी के प्रश्नों पर, उसी के आगे से कंटिन्यू करेंगे जहां तक अपना हो गया था, यानी दक्षिणी अमेरिका चल रहा था, कुछ प्रश्न बचे थे तो आज कवर कर देंगे दक्षिणी अमेरिका को और ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर अंटार्कटिका को भी देख लेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, दो से तीन सेकंड का टाइम मिलेगा। प्लेलिस्ट इस टेस्ट सीरीज़ की बना रखी है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर वन से लेकर तीन सौ सैंतीस तक पहुँच सकते हो। हर दिन के स्लॉट में पहला स्लॉट रहता है UPPCS की करंट अफेयर्स का, उससे संबंधित, ठीक है। दूसरे स्लॉट में अपना हफ्ते भर से जो है वर्ल्ड ज्योग्राफी चल रहा है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। कोटोपैक्सी एक शांत ज्वालामुखी है जो पेरू में स्थित है, इक्वाडोर में स्थित है, बोलीविया में स्थित है, अर्जेंटीना में स्थित है। बताइए। कोटोपैक्सी जो एक शांत ज्वालामुखी है वो दक्षिणी अमेरिका के इक्वाडोर में स्थित है। इक्वाडोर वही जो ब्राज़ील के साथ स्थलीय सीमा नहीं बनाता है। तो कोटोपैक्सी दक्षिणी अमेरिका का एक सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है जो इक्वाडोर में स्थित है। ब्राज़ील में कहवा की खेती बड़े पैमाने पर की जाती है। वहाँ कहवा के बड़े बड़े बागानों को क्या कहा जाता है बताइए। बुर्किनो, फजेंडा, एजेंडा या दोआब। दो नदियों के बीच की भूमि होती है दोआब, तो एजेंडा नहीं कहा जाता, बुर्किनो भी नहीं, फजेंडा कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है प्रश्न। तो ब्राज़ील में कहवा की खेती जो है बड़े पैमाने पर की जाती है और कहवा के बड़े बड़े बागानों को फजेंडा कहा जाता है। अल्फ़ा अल्फ़ा क्या है? क्या है अल्फ़ा अल्फ़ा? सक्रिय ज्वालामुखी नहीं है अल्फ़ा अल्फ़ा, समुद्री तूफान नहीं है अल्फ़ा अल्फ़ा, ना उड़ सकने वाला दुनिया का सबसे छोटा पक्षी नहीं है अल्फ़ा अल्फ़ा। अल्फ़ा अल्फ़ा एक प्रकार की घास। तो अल्फ़ा अल्फ़ा एक प्रकार की घास है जो पंपास घास भूमि प्रदेश में उगाई जाती है। यह प्रदेश पशुपालन के लिए प्रसिद्ध है। एम पी पी सी एस में भी प्रश्न ये पूछा जा चुका है वर्ष 2015 में, इसी तरह से पूछा था कि है क्या ये। क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। निम्नलिखित पर विचार करना है। दक्षिणी अमेरिका के प्रदेश हैं और ये हैं, क्यों प्रसिद्ध हैं वो? तो इटाबिरा के सामने लोह अयस्क लिखा है, चुक्की माता के सामने तांबा उत्पादन लिखा है और मरकेबो झील प्रदेश के सामने पेट्रोलियम उत्पादन लिखा है। बताइए कौन सा सम्मिलित है? चुक्की माता तांबा उत्पादन के लिए सही है और इटाबिरा लोह अयस्क सही है, मरकेबो झील प्रदेश पेट्रोलियम उत्पादन सही है। तीनों के तीनों सही हैं, डी है इसका आंसर। तो इटाबिरा ब्राज़ील में लोह अयस्क की खान है, ठीक है, ब्राज़ील में। और चुक्की माता चिली में तांबा उत्पादन क्षेत्र है, मरकेबो झील प्रदेश वेनेजुएला में स्थित है तथा पेट्रोलियम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। सेंटोस बंदरगाह कहाँ स्थित है? सेंटोस बंदरगाह कहाँ स्थित है? ब्राज़ील में।
तो सेंटोस बंदरगाह ब्राज़ील में स्थित है और यह सबसे बड़ा कॉफ़ी निर्यातक बंदरगाह है, इसलिए इसे कॉफ़ी पोर्ट के नाम से जाना जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, कॉफ़ी पोर्ट के नाम से किसे जाना जाता है? ब्राज़ील का सेंटोस। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा एक असत्य है? गुयाना के सामने जॉर्ज टाउन, उरुग्वे के सामने लिखा है मॉन्टेवीडियो, सूरीनाम के सामने लिखा है परामरिबो, बोलीविया के सामने क्वीटो। क्या राजधानियां लग रही हैं? तो गुयाना की जॉर्ज टाउन करेक्ट है, उरुग्वे की मॉन्टेवीडियो, सूरीनाम की परामरिबो। देखिए क्वीटो तो इक्वाडोर की है ना, ठीक है, बोलीविया की तो ला पाज है, तो गलत है डी। तो देखिए उपरोक्त का सही सुमेलन इस प्रकार होगा। गुयाना की जॉर्ज टाउन करेक्ट था, उरुग्वे की मॉन्टेवीडियो और सूरीनाम की परामरिबो, ठीक है, और बोलीविया की है लापाज। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किन देशों को ओशेनिया में सम्मिलित किया जाता है? ओशेनिया में कौन कौन सम्मिलित है इनमें से? ऑस्ट्रेलिया सम्मिलित है ओशेनिया में, न्यूजीलैंड सम्मिलित है ओशेनिया में, माइक्रोनेशिया सम्मिलित है ओशेनिया में, पोलिनेशिया सम्मिलित है ओशेनिया में, भारत ओशेनिया में सम्मिलित नहीं है। तो फाइव से कितना एलिमिनेट होते हैं? दो होते, वन टू थ्री फोर। तो प्रशांत महासागर तथा इसके आसपास फैले द्वीपों को, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया है, उसके नीचे न्यूजीलैंड है, माइक्रोनेशिया है, मेलानेशिया है, पोलिनेशिया है आदि को ओशेनिया में सम्मिलित किया जाता है। ओशेनिया का जो सबसे बड़ा देश है वो ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया एक महाद्वीप भी है, और सबसे छोटा देश है नोरू। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए, निम्नलिखित में से किस देश को दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है? किसको कहा जाता है दक्षिण का ब्रिटेन? ऑस्ट्रेलिया को नहीं, फिलीपींस को नहीं, इंडोनेशिया नहीं, न्यूजीलैंड को। तो न्यूजीलैंड को जो है दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है। इसकी खोज की थी जेम्स कुक ने 1769 में। ऑस्ट्रेलिया का न्यू साउथ वेल्स किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? प्रश्न इंपॉर्टेंट है। ऑस्ट्रेलिया का न्यू साउथ वेल्स कोयला उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। तो ऑस्ट्रेलिया का न्यू साउथ वेल्स जो है कोयला उत्पादन के लिए विश्व प्रसिद्ध है। दक्षिणी आल्प्स पर्वत कहाँ स्थित है? दक्षिणी आल्प्स पर्वत कहाँ स्थित है? सेशेल्स में नहीं है, माइक्रोनेशिया में नहीं है, इन दोनों में से है न्यूजीलैंड या ऑस्ट्रेलिया बताइए। न्यूजीलैंड में है। तो दक्षिणी आल्प्स पर्वत जो है न्यूजीलैंड के दक्षिण में स्थित है। इसकी सबसे ऊंची चोटी का नाम है कैप्टन कुक, ठीक है, जिसे आओओराकी भी कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। न्यूजीलैंड से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। कितने स्टेटमेंट है? तीन तीन है। यहाँ की सबसे बड़ी झील टापो है न्यूजीलैंड की। न्यूजीलैंड के उपजाऊ मैदानों को कैंटबरी कहा जाता है, घास के मैदान है ये। और यहाँ पश्चिमी प्रदेश में अधिक वर्षा का कारण पछुआ पवने हैं। भारत में तो पश्चिमी प्रदेशों में अधिक वर्षा का कारण पश्चिमी विक्षोभ है। ठीक है, करेक्ट है यहाँ फिलहाल तीनों के तीनों स्टेटमेंट। डी है इसका आंसर, उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सारे के सारे कथन सत्य हैं। न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी झील का नाम है टापो और यहाँ के उपजाऊ प्रदेशों को कैंटबरी कहा जाता है। और जहाँ गेहूँ की खेती की जाती है कैंटबरी में, यहाँ पश्चिमी प्रदेशों में अत्यधिक वर्षा का कारण है पछुआ पवने। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन विश्व की दक्षिणतम राजधानी है? इनमें से कौन सी विश्व की दक्षिणतम राजधानी है? ऑस्ट्रेलिया मेलबर्न के कहीं नीचे चला जाता है न्यूजीलैंड, तो न्यूजीलैंड की वेलिंगटन। ठीक है, न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन विश्व की दक्षिणतम राजधानी है। यह एक बंदरगाह भी है, एक पोर्ट भी है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। दक्षिण गंगोत्री और मैत्री क्या है बताइए। दक्षिण गंगोत्री और मैत्री भारतीय वायुसेना के बड़े, सबसे बड़े हेलीकॉप्टर नहीं है। भारत द्वारा स्थापित परमाणु शोध स्टेशन भी नहीं है। विश्व के सबसे बड़े हिमनद भी नहीं है। यह है अंटार्कटिका में भारत द्वारा स्थापित अनुसंधान केंद्र। तो दक्षिण गंगोत्री और मैत्री भारत द्वारा अंटार्कटिका में शोध के लिए स्थापित किए गए केंद्र है। इसका कार्य क्या है? इसका मुख्य कार्य क्या है? अंटार्कटिका पर ओजोन क्षेत्र, कोमा जीव जंतुओं तथा जलवायु परिवर्तन के प्रभावों का अध्ययन करना। दक्षिण गंगोत्री स्टेशन जो है पूरी तरह से नष्ट हो चुका है। ठीक है, साल 2006 में अंटार्कटिका के लॉर्समन हिल्स पर भारत ने एक नए शोध केंद्र की स्थापना की थी, जिसका नाम भारती है। तो अंटार्कटिका में भारत द्वारा स्थापित ये तीसरा स्टेशन है, जिसका नाम है भारती। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को गतिशील महाद्वीप के रूप में भी जाना जाता है? किस महाद्वीप को गतिशील महाद्वीप के रूप में जाना जाता है? उसी महाद्वीप को जहाँ पर रेप्टाइल्स की उपस्थिति नहीं है, जहाँ पर सरीसृप ही नहीं पाए जाते, ठीक है, जहाँ पर सरीसृप नहीं पाए जाते, वो है अंटार्कटिका, क्योंकि बर्फ से ढका है पूरा। तो अंटार्कटिका महाद्वीप का आकार जो है शीत ऋतु तथा ग्रीष्म ऋतु में भिन्न होने के कारण इसे गतिशील महाद्वीप कहा जाता है। शीत ऋतु में क्यों? क्योंकि आकार इसका बड़ा हो जाता है बर्फ पड़ने से, ठीक है, और कुछ ग्रीष्म ऋतु में पिघल जाती है तो कुछ जो है छोटा हो जाता है।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। केंद्रीय अंटार्कटिक तथा समुद्र अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है भारत में? केंद्रीय अंटार्कटिक तथा समुद्र अनुसंधान संस्थान स्थित है पश्चिमी घाट वाले राज्य गोवा में। तो केंद्रीय अंटार्कटिक तथा अनुसंधान संस्थान समुद्र अनुसंधान संस्थान जो है गोवा के वास्को डी गामा में स्थित है। और भारत की पहली बहु सेंसर वेधशाला इंड आर्क इंड आर्क फॉक्स फर्जोडेन में जुलाई 2014 में स्थापित की गई। ये भी याद रखना है आपको, ठीक है। तो केंद्रीय अनुसंधान, केंद्रीय अंटार्कटिक तथा समुद्र अनुसंधान संस्थान है गोवा के वास्को डी गामा में। तो पंद्रह प्रश्न थे ये वर्ल्ड ज्योग्राफी के, कुछ इम्पोर्टेंट बचे खुचे इसमें थे दक्षिण अमेरिका के, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड। चलिए तो इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लेना। धन्यवाद।